नमस्कार आप सभी को। तो कैसे हैं आप सभी लोग? आशा कर रहा हूं कि आप सब अच्छे होंगे और आपकी जो साधना वगैरह है वो धीरे धीरे चल रहा है। देखिए, आज मैं आप सभी को एक बहुत अच्छा अनुभूति सुनाने वाला हूं, जो कि बहुत सुंदर अनुभूति है। ये अनुभूति एक व्यक्ति के हैं जिनकी अनुष्ठान हुआ था, उनकी रुद्र हवन भी हुआ था। कैसे जीवन बदलता है कोई साधना अनुष्ठान के बाद, ये इसका एक उदाहरण है। देखिए, ये जो व्यक्ति हैं कि कोरोना काल का समय है, कोरोना काल के समय में उनके जीवन में कुछ कुछ ऐसे समस्या आए, ऐसे प्रॉब्लम आए, जैसे कि मान लीजिए उनकी, ये तो आप सभी लोग जानते हैं कि कोरोना के टाइम में बहुत सारे लोगों का बिजनेस बंद भी हुआ है, बहुत सारे लोगों का बिजनेस शुरू भी हुआ है। तो इनकी जो दिनचर्या थी, उनकी जो पूजा पाठ साधना था, ये सब कुछ उनके थोड़ा निजी समस्या के लिए वो पूरा रुक गया था और उनके जीवन में कुछ समस्याएं भी चल रही थी। तो उन्होंने जब हमें कॉल मी फॉर आपके माध्यम से संपर्क किए, और हाँ, इस इस इसके ऊपर मैं थोड़ा अपडेट देना चाहता हूँ कि बहुत जल्द सोमवार तक मैं आपको कॉल मी फॉर आप और बाकी चीज़ों का अपडेट दे दूँगा। उसी हिसाब से जो कार्य रुक गया था वो धीरे धीरे चलना प्रारंभ हो जाएगा। देखिए, उन्होंने हमें कॉल मी फॉर आपके माध्यम से वो हमें कॉल किए। कॉल करने के बाद उन्होंने अपनी समस्या बताई और मैंने उनको कहा कि देखिए, आपने क्या क्या किया है अब तक। उन्होंने कहा कि मैंने लाखों रुपया का हवन करवा दिए हैं, ऐसे विभिन्न प्रकार की कार्य करवा दिए हैं। मेरे जीवन में जो समस्या थी वो समस्या वैसे की वैसे है, उसमें कोई हमें समाधान नहीं मिल रहा है। तो मैंने उनको पूछा कि अगर आपको बुखार है और उस समय आप बुखार का दवाई ना लेकर कोई ऐसे मल्टीविटामिन ले रहे हैं तो बुखार कैसे उतरेगा? बुखार को कम करने के लिए बुखार की, फीवर की दवा लेना पड़ेगा। उसी हिसाब से मैंने उनको कुछ ती, तीन दिवसीय पाँच दिवसीय का कुछ समझ समाधान बताया। कॉल मी फॉर आपके माध्यम से जो उन्होंने मुझे डायरेक्ट मेरे साथ बात की, उनको बस समस्या का समाधान बताया कि आप इन चार पाँच दिनों में ये ये जो क्रिया है उसको आप बाबा के पास कर दीजिए और उसके बाद जो है आप हमें संपर्क करने का प्रयास करें। उन्होंने वो किया। वो जैसे ही उन्होंने किए, उनके जीवन में अचानक ही जो रास्ता उनका बंद पड़ा था वो खुलने लगा। और वो अगले बार मैंने उन्होंने कहा कि अच्छा, मेरे लिए कोई पर्सनल पूजा हवन कर दीजिए। मैंने उनको कहा कि देखिए, जो रुद्र हवन होता है, बाबा महादेव का हवन होता है, उसमें इतनी पवित्रता, इतनी उस उसकी ऊर्जा होती है, शक्ति होती है, उसकी एक पावर इतना होता है कि आपको इतने पैसा खर्च करके कोई हवन करवाने का आवश्यकता नहीं पड़ेगा, कोई निजी हवन करवाने का आवश्यकता नहीं पड़ेगा, आप रुद्र हवन करवा लीजिए।
जो सामूहिक होता है। तो उन्होंने क्या किया कि उन्होंने रुद्र हवन, जो सामूहिक हवन होता है, हालाँकि बहुत दिन हो गया रुद्र हवन हो नहीं पाया है, तो उस सामूहिक हवन में उन्होंने जो है उनका दक्षिणा वगैरह दे के उन्होंने वैसे हवन करवाए। तो उस समय शायद तीन या चार व्यक्ति का हवन उस दिन हुआ था सामूहिक में। कभी-कभी हम ज़्यादा लोगों का नहीं करते हैं, चाहे कितना भी कुछ कुछ लोगों का रिटर्न भी कर देते हैं। तो उसके बाद जिस दिन हवन हुआ, उनके जीवन में कुछ ऐसा हुआ कि उन्होंने इस बात को लेके कभी सोचा भी नहीं था, कभी कल्पना भी नहीं किए थे कि क्या वास्तव में वो चीज़ पूरा बदल गया। जो चीज़ वो पूरी तरह से चिंता में थे कि कैसे किस तरह से यहाँ से निकला जाए, आगे के समय में कैसे की कुछ किया जाए, वो पूरा पूरी तरह से एक प्रकार से क्लियर हो गया। क्लियर हो जाने के बाद उन्होंने ये देखे, वो ऐसे देखे कि अच्छा ऐसे आ, क्या हो रहा है हमारे जीवन में, कुछ अजीब प्रकार के आ, मतलब एक अद्भुत प्रकार के परिवर्तन हो रहे हैं। तो धीरे-धीरे मैंने उनको कहा, जब उनकी रुद्र हवन हो गया, उन उसके बाद मैंने उनको कहा कि मेल में कांटेक्ट करने के लिए, उन्होंने मेल में कांटेक्ट किए और उसके बाद कुछ ऐसे मैंने कहा कि आप स्तोत्र वगैरह का इस पद्धति से जाप करिए। जैसे कोई स्तोत्र का एक विधिवत पद्धति होता है, उस पद्धति से उन्होंने जाप किए। आज वो पूरी तरह से अपने कार्य में हैं, अच्छे कार्य चल रहा है और अपने जीवन को आगे बढ़ा पा रहे हैं। मैंने ये डिसाइड किया है कि आजकल बहुत सारे लोग विभिन्न प्रकार की चीज़ के बारे में एक प्रचार प्रसार कर रहे हैं, जैसे जो चीज़ हमारे धर्म से रिलेटेड नहीं है, हमारी पूजा पाठ पद्धति नहीं है, और ऊपर से वो इस सारे चीज़ को अंधविश्वास बता रहे हैं। हालाँकि मैंने कभी इस प्रकार से कोई अनुभूति वगैरह शेयर नहीं किया, लेकिन मैं धीरे-धीरे करना चालू करूँगा, क्योंकि मैं ये जान गया हूँ कि अगर बाकी सारी चीज़ों का इतना हो रहा है, प्रचार प्रसार हो रहा है, तो हमारे पूजा पाठ आध्यात्म का प्रचार प्रसार क्यों ना हो। इसीलिए आ, आ, मैं यही कहूँगा कि जैसे उन्होंने आ, कहा कि इस इस परिस्थिति में जैसे उन्होंने कहा कि आ, मेरे जीवन में बहुत अच्छा परिवर्तन हुआ है, इस प्रकार से मैं ये कह चाहूँगा कि बहुत सारे लोगों का जीवन उस प्रकार से परिवर्तन हो और उनके जीवन में कुछ ऐसी चीज़ हो जो कि बदले समय समय के साथ उनके आध्यात्म का जो स्तर है वो बदले और उनको जीवन में कुछ पॉजिटिविटी आए। इसी के इसी के बेस में मैंने मैंने उनको कहा कि हाँ, आपको भी साधना वगैरह प्रारंभ करना चाहिए और आगे की जीवन को बढ़ाना चाहिए। जैसे आध्यात्म में आगे की जीवन को बढ़ाना चाहिए, आध्यात्मिक जीवन को, आध्यात्मिक रास्ता को धीरे-धीरे आगे लेके चलना है। तो उन्होंने किया और आज वो अच्छे हैं। इसी प्रकार से मैं आपको कहना चाहूँगा कि सोमवार से इस सोमवार से कॉल मी फॉर आपका जो पहले तो शुल्क उसका सेवेंटी रुपीज़ रखा गया था पर मिनट, लेकिन बहुत सारे लोगों ने कहा कि हमें बहुत असुविधा हो रही है, क्योंकि मैंने इसलिए रखा था कि बहुत सारे लोग जो वीडियो में दिया जाता है उसी को लेके फ़ोन करते हैं कि ऐसा है वैसा है, उसकी पूरी विवरण दिया जाता है। और मैं नहीं चाहता कि कोई बेकार का बात करके उसका भी समय व्यर्थ करे, धन व्यर्थ करे और मेरा भी समय बर्बाद करे। हालांकि मुझे तो मिल रहा है पैसा, लेकिन मैं मैं भी चाहता हूँ कि मेरा समय बर्बाद ना हो, तो इसके वजह से मैंने किया था, लेकिन मैं उसको कम करके थर्टी रुपीज़ रखा हूँ। बहुत जल्द सोमवार तक आपको सारी अपडेट मिल जाएगा। इसलिए कोई भी व्यक्ति का कोई भी साधना रिलेटेड प्रश्न है और क्या-क्या रहेगा, कौन सा साधना के लिए पूछ सकते हैं, कौन सा साधना के लिए नहीं पूछ सकते हैं, उसके बारे में हम डिटेल बताएंगे। तो इस इसी के रिलेटेड ही एक ये वीडियो था। तो आगे मैं आपको बताऊंगा किस प्रकार से विभिन्न प्रकार की अनुभूति हैं, साधना की भी वीडियोस आएंगे और आप उसको धीरे-धीरे करने का प्रयास करिए। जय माता दी।